बहराइस के हिंदुस्तान चायल्ड हास्पिटल में मासूम की मौत के आकले खुलने हुए सुरू जब हिंदुस्तान चायल्ड हास्पिटल में मासूम की मौत के बाद हुए बिवात का मामला तूल पगा तो पुराने मामले भी खुल कर सामने आने लगे आज जो खबर हम आपको दिखाने जा रहे हैं उसे देखने के बाद आप भी हिंदुस्तान चाइल्ड हास्टल में हुए मासूम की मौत के मामलों पर सवाल जरूर उठाएंगे मैं धरमपाल बच्टा बकसिपुरा के रहने वाला हूं मेरा नाम है छोटु पाठक मेरे पासлом मेरे पर 500 दे बिलकुल पैसे की कम करीब करीब हुए कब करीब मेरे जोट बचटी तो एक गरीब बंदा पैंड का काम करता हुए पिर और कहीं से करजा पानी गरवाली के जे और अगेरा भी मैंने गिरूई रगदी मैं पचाहाजार रुपए गया सुनार के आशे भी लेकर आया हमारे चार लाग बारा अजार के करीब पूरी हमारी पैमेंट लगी अज से कुछ दिन पहले बहराईस के हिंदुस्तान चाहिल हास्पिल में मासूम की मौत के बाद परजनों के द्वारा हंगामा मचा दिया गया था इस दवरान परजनों के दोरा हिंदुस्तान चायल हास्टल के संचालक डाक्टर गयास पर कई गंभीर आरोप लगाते हुए बताया गया था कि डाक्टर गयास के दोरा पैसे बनाने के लिए मासूम को मार दिया जाता है इसके बाद यह मामला तूल पकड़ लिया और उसका अंजाम यह हुआ कि पीडित परिवार की तहरीर पर बहराईज के नगर कोत्वाली पुलिस के दोरा हिंदुस्तान चायल हास्टल के संचालक डाक्टर गयास पर धारा 304A, 504 और 506 में मुकदमा पंजिक येत करके आगे की कारवाई सुरू कर दिया गया लगी निसी बीच वो लोग भी सामने आ रहे हैं जिन्होंने हिंदुस्तान चायल हास्टल में अपने बच्चों को खो दिया और अब उन लोगों के दोरा भी कारवाई की मांग की जा रही है आज इस व्यक्ति को हम आपको सुनाने जा रहे है वो बहराई जिले के भठा बक्सी पूरा का रहने वाला है उसका नाम छोटू बाठक है उसके द्वारा बताया गया है कि सन 2018 में डाक्टर गयास के द्वारा उसके बच्चे को जिला अस्पिताल में देखा गया था उस समय डाक्टर गयास के द्वारा बच्चे को लखनों क अए लिए रेफर्ग किया था, जिस दौरान डाक्टर गयास के क्लिनिक का एक वक्त हमारे पास पहुचा बठा बक्सीपुरा के रहने वाला हूं मेरा नाम है छोटू पाठक मेरी ये कहानी है संदो अजार अठारा की अठारा में मेरी घरवाली की जब डिलेवरी हुई मैंने डिलेवरी एक प्राइबेट होस्पिटल में करवाया वहाँ पर जनम अश्टमी के दिन बच्चा मेरा र कुछ जाज किया उन्होंने बुला सब कुछ ठीक है बाकी एक बार आप जो है न सरकारी होस्पिटल में मेरे को सुबा उन्होंने बेद दिया वहाँ जब मैं पहुंचा साथ बज़े बुले आठ बज़े डाक्टर राउंड पे आएंगे बाकी उससे पहले जो भी वहाँ थे उन्होंने रुपोर्ट देखी बुले आपका बच्चा नोर्मल है कोई दिक्कत नहीं है आठ बज़े डाक्टर राउंड पे आएंगे उनको दिखा दियो इसके बाद आपको रिपर कर देंगे घर के लिए आप घर ले जीओ जब डाक्टर आये तो उन्होंने बोला य है इसकी सासे जो है न थोड़ी तेज हैं और आपना लखनो दिखा दो जब मैं लखनो की तयारी बना लेगा फिर इनका बंदा किलनिक का आया वो बोला जो है ये डोक्टर जो है ग्याय सहमत ये पहले लखनो में ही रहते थे अब यह यहां आगे तो इनकी निजी किलनिक है मैंने गा चलो कोईनी जैसे लखनो जाना हमारा किराय भारा बचे का मैं इनके किलनिक पर ही चला गया वहां चला गया तो दो तीन दिन उनने वैसे दवाईया बोले बोले ठीए कोई दिकनी स्वास सहीं सब पूछ है लेटरिंग बाथरूम सब पूछ है तीसरे दिन इननों ने जो है बिलेट की मांग कर दी मैंने बिलेट का भी जुगार कर दिया ऐसे करते करते इन्होंने 15 दिन गुजार दिये फिर 15 दिन लाइट में बोले भी बिलेट जो है न बच्चे कम है और भी चड़ाना पड़ेगा फिर मैंने जुगार कर दिया मेरे पास बिल्कुल 15 दिन पैसे की बिल्कुल कम होगे कम से कम 3.5 लाग के करीब मैं चला गया बिल्कुल मेरे पास बचड़ी मैं तो एक गरीब बंदा पैंड का काम करता हूँ ऐसे मैं तो फिर ऐसे मैंने फिर और कहीं से करजा पानी घरवाली मैंने गिरूई रग दी मैं 50,000 रुपे गया सुनार के यहां से भी लेकर आया फिर मैंने 5 दिन और काटे हमारे 4 लाग 12,000 के करीब पूरी हमारी पैमेंट लगी इसके बाद फिर जब मैं फिर 22 दिन हो गए फिर उन्हों मेरा बच्चा इकोई से दिन जो है इस्पायर हो गया मेरे को बहुत तकलीप हुई मैं सुच्चा की केस करूँगा तो जो फिर मेरे को बंदे बोले कुछ ही नहीं हो सकता इतनी पैमेंट करने के बाद भी कुछ भी नहीं हुआ में सुच्चा भी करने लोग बोले क्या फायदा कुछ ही नहीं होता तो ऐसे ऐसे जो है यहां पड़े हुए मैं एक बहराईज का ब्यक्ति बंदा गरीब हो मारा बक्सी पुरा में घर है बहराईज जिले से न्यूज एड़िट यूपी के लिए रहान कादरी की रिपोर्ट